हेलो फिरेंट्स आज हम बनाएंगे बहुत ही ज़्यादा हेल्दी और टेस्टी अंगुर का जूस जिसके लिए मैंने आपे 500 ग्राम अंगुर ले लिया है से तोड़कर इसे अच्छी तरीके से धोलिया है अब एक मिक्सी जार लेंगे और इसमें सारे अंगुर को डालेंगे अंगुर को मिक्सी पॉट में डालने के बाद इसमें डालेंगे चाट टेवले स्पूंग चीनी चीनी आप अपने पसंद के अनुसार कम या ज़्यादा रख सकते हैं और इस अंगुर के जूस को और भी ज्यादा टेश्टी बनाने के रिए यहां डालेंगे एक चोथाई चमच काला नमक मिक्सी पॉट में चीनी और नमक डालेने के बाद मिक्सी पॉट का धकन बंद करेंगे और इसे चला लेंगे अंगुर को हमने एकदम बारिक सा पीस लिया है अब एक बावल के ऊपर छनी डालेंगे और इसमें अंगुर के जूस को हम अच्छी तरीके से चान लेंगे अंगुर को छन्नी में डालने के बाद इस तरीके से हम चम्चे से हिलाएंगे तो अंगुर का जूस बहुत ही आसानी से निकल जाएगा अब जब इस तरीके से थोड़ा सा अंगुर का छिलका बचेगा तो हम मिक्सी पोट में 50 ml के करी पानी डालेंगे और इसमें डालेंगे जिससे बचे हुए अंगुर के जूस भी बहुत ही अच्छी तरीके से छन जाएं यह अंगुर का जूस हमारा अच्छी तरीके से छन चुका है अब इससे हटा लेते हैं जूस को छनी से छानने के बाद अब इससे सर्व कर लेते हैं आप चाहें तो इसमें भुना हुआ जीरा पॉडर भी डाल सकते हैं इस तरह से थोड़े से आइस क्यूब्स डाल लेंगे और मिंट के पत्ते डाल लेंगे लीजे यह हमारा अंगुर का फ्रेस फ्रेस जूस बनकर तैयार है आपको इरेस्पी कैसी लगी हमें कॉमेंट करके जरूर बताइए अगर आपको इस अंगुर की जूस बनाने की रेस्पी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक से जरूर कीजेगा साथ में चैनल पर नए हूं